गहरी काली रात को चिरता एक आदमी खाली सड़क पर अपने लड़खाते कदमों से भागे जा रहा था और बार बार अपने पीछे देखता कि कोई आ तो नहीं रहा ना। ज़्यादा देर तक भागने से वो एक जगह रुककर अपने हाथ अपने घुटनों पर रखकर जोर जोर से ससे लेने लगा। तभी उसके सामने से फोर लग्जरी स्पोर्ट कार आके रुकी। उसमें से आठ बॉडीगार्ड बाहर आए। सारे बॉडीगार्ड ने ब्लैक कॉलर की यूनिफॉर्म पहनी थी। सबके एक साइड कोने पर आर के लिखा हुआ था, योजक चिन्ह। उन्हें देखते ही वो आदमी अपनी जगह पर जम सा गया। उसे बहुत ही डर लगने लगा। डरने की वजह से उसे बहुत तेजी से पसीने आने लगा और वो कांपने लगा। फिर भी उसने हिम्मत की और पीछे की ओर भागने की कोशिश करने लगा। जैसे ही उसे एक कदम बढ़ाया ही होगा तभी उसके सामने एक चमचमाती गोल्ड कॉलर की रोल्स रॉयस आके रुकी। कार को देखकर वो वही जम गया। तभी कार से एक बॉडीगार्ड निकला और उसने पीछे का डोर ओपन किया। डोर ओपन होते ही एक आदमी बड़े एटीट्यूड के बाहर आया, जो कि ऋषभ कुंद्रा, जो कि 21 साल का लड़का है। गोरा रंग, हल्की बियर्ड, नीली गहरी आंखें, मस्कुलर बॉडी के साथ three piece black suit carry किया हुआ था। हेयर एकदम सेट, अपने चेहरे पर एक ब्लैक मास्क जिससे उसके आंखें और लिप्स साफ दिख रहे थे। उस आदमी ने जैसी ही उसकी नीली आंखें देखी जिसमें बेहिसाब गुस्सा भरा हुआ था, वो जोर से बोल पड़ा, आर के। उसके मुंह से अपना नाम सुन के ऋषभ चेहरे पर एक छोटी सी डेविल स्माइल आ गई। ऋषभ अपनी कार से टिककर उसे देखकर अपनी रोबदार आवाज में कहा, तुझे क्या लगा था तू मुझे धोखा दे के बच के भाग सकता है और किसी को पता भी नहीं चलेगा, पर तू भूल गया मेरे आदमी हर जगह पर है। तूने मुझे अंडर एस्टिमेट करके अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी। तुझे क्या लगा मैं गद्दारों को माफ़ कर देता हूँ? ये सुनते ही वो आदमी अपनी घुटनों पर बैठकर फुट फुट रोते हुए माफ़ी मांगने लगा, क्योंकि वो जानता है ऋषभ गद्दारों का क्या हाल करता है। मुझे माफ़ कर दो, अब से मैं कभी नहीं करूँगा, छोड़ दो, मुझे माफ़ कर दो। उसकी बात सुनकर ऋषभ फिर से उसी रोबदार आवाज से बोला, अब तुझे माफ़ी ऊपर जाके ही मिलेगी। उसने तुरंत ही अपनी बैग से गोल्डन कलर की पिस्टल निकली और उसके सर के सेंटर में गोली मार दी। वो आदमी तुरंत ही ढेर हो गया। ये हमरे स्टोरी का main lead Rishabh Kundra Kundra group का फाउंडर और सीईओ है, जो कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है। इसकी कंपनी का पूरा टर्नओवर कई खरबों का है, जिसकी वजह से ऋषभ दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। पर आज तक इसे कुछ ही लोगों ने देखा है क्योंकि ये अपनी आइडेंटिटी हाइड रखता है। ऋषभ का फेस सबसे बड़ी मिस्ट्री है दुनिया के लिए। सामने से सब उसे एक बिजनेसमैन के रूप में जानते हैं, पर वो बिजनेस वर्ल्ड के साथ साथ माफिया वर्ल्ड का किंग में भी आर के नाम से जाना जाता है। इसका नाम सुनते ही सब थर थर कपने लगते थे क्योंकि ये दुनिया का इकलौता माफिया है जिसे आज तक किसी ने नहीं देखा। पर ऋषभ की क्रूरता के बारे में सब जानते हैं, पर कभी किसी बेकसूर को नहीं मार। ऋषभ अपने दुश्मनों का क्या हाल करता है सब जानते हैं, इसलिए सब उसके सामने झुकते हैं, कोई भी उससे पंगा नहीं लेना चाहता। ऋषभ अपने बॉडीगार्ड को कुछ इशारा करता है और वापस गाड़ी में आके बैठ जाता है और कार चल पड़ती है। इशारा समझकर गार्ड अपने आदमियों को लाश ठिकाने लगाने को बोल के अपनी स्पोर्ट कार में बैठे कर ऋषभ के पीछे चलने लगते हैं।
मुंबई, थर्ड डे। एक लड़की जो अपने छोटे से बेड पर बेफिक्र होकर सोई है, तभी उसका फोन बजा। उसने अपने बंद आंखों से ही इधर उधर हाथ फिरिया और बिना दिखे ही फोन उठा के अपनी अलसाए आवाज में बोली, हेलो। उधर से उसकी दोस्त कोमल चिल्लाते हुए बोली, माही तू अभी भी सोई हुए है, अबे पागल उठ जा, आज तेरा प्रोजेक्ट सबमिट करने का लास्ट डे। इतना सुनती ही माही जल्दी से उठकर बैठ गई और अपने सिर पर हाथ रखते हुए बोली, यार मैं तो भूल ही गई थी। तभी कोमल ने बोला, मुझे पता था तू भूल जाएगी, इसीलिए मैंने तुझे फ़ोन किया, अब जल्दी से रेडी होके कॉलेज आ जा, मेरा पास एक आइडिया है। फिर कोमल ने फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया। माही फटाफटा अपने वॉशरूम में चली गई और कुछ देर बाद रेडी होके कॉलेज के लिए निकल गई। ये है हमारी फैमिली। माही दूध जैसा गोरा रंग, पालता फिगर, नीली बड़ी बड़ी आंखें और गुलाब की पंखुड़ी जैसे पितले ओठ जो दिखने में किसी परी से कम नहीं। कॉलेज उसके अपार्टमेंट पास में ही था, इसलिए वो दौड़ते हुई ही कॉलेज की तरफ जाने लगी। कुछ देर बाद वो दौड़ते भागते कॉलेज पहुंची। बाहर गेट पे ही उसे उसकी फ्रेंड कोमल मिल गई। माही उसके पास जाके परेशान होते हुए कहा, यार मैं अब क्या करूं, मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं तो भूल ही गई, अब क्या करूं क्या करूं। इतने में कोमल ने एक फाइल उसे देते हुए कहा, ये ले और टेंशन मत ले, ये तेरा प्रोजेक्ट। उसकी बात सुन के माही कभी उसे देखती तो कभी फाइल को। फिर उसे कोमल से पूछा, तूने मेरा प्रोजेक्ट बनाया, थैंक्स यार। तभी कोमल बोली, मुझसे मेरा बनता नहीं, तेरा कहाँ से बनाओगी, ये तो तेरे आशिक का कमाल है। माही ने सवालिया नजरों से उसे देखा जैसे पूछ रही हो किसने। कोमल ने एक्सप्लेन करते हुए कहा, अरे आशीष ने, तुझसे बात करने के बाद मैं सीधा उसे पास गई, मैंने उसे बोला कि तू अपना प्रोजेक्ट पूरा नहीं कर पाए और बहुत ज़्यादा परेशान है। उसने तुरंत ही अपने फ्रेंड की फाइल ली और मुझे दे दी और कहा, माही का नाम प्रिंट करवा लेना। इतना सुनते ही माही का पारा हाई हो गया। वो चिल्लाते हुए बोली, तू पागल है क्या, तूने उससे हेल्प क्यों ली, तू जानती है न वो मुझे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है, उसने ना जाने कितनों की जिंदगी अब बर्बाद की और अब मेरे पीछे पड़ा है। ये फाइल जा अभी उसे वापस करके आ। कोमल ने जैसे ही मुंह खोलने वाली थी तभी माही ने गुस्से में उसे घूरा। कोमल डर गई, उसने फाइल ले और अंदर जाके रोहन को दे दिया। माही क्लास में इंटर हुई तो सभी लड़के उसे ही ताड़ रहे थे। उसने सबको इग्नोर किया और अपनी डेस्क पर कोमल के साथ बैठ गई। माही कॉलेज की सबसे सुंदर लड़की थी, इस वजह से वो सभी लड़कों की क्रश थी और लड़कियों की राइवल। कुछ देर बाद सब अपनी अपनी डेस्क पर बैठे थे, तभी शर्मा सर अंदर आए और सबने उन्हें खड़े होके गिरिट किया। उन्होंने सबको बैठने का इशारा किया। सब अपनी जगह पर बैठे गए। शर्मा सर ने कहा, आज आप सबका प्रोजेक्ट सबमिशन का लास्ट डेट है, तो जिसका सबमिट नहीं हुआ हाँ आके सबमिट कर दे। तभी उनकी नज़र माही पे पड़ी जो आंखें बंद कर हाथ जोड़कर कुछ बड़बड़ा रही थी। सर उसे देखते ही समझ गए इसने फिर से प्रोजेक्ट नहीं किया। उन्होंने जोर से माही को आवाज़ लगाई और पूरे क्लास में खामोशी फैल गई। वही माही अपनी जगह पर जम गई। उसने मन ही मन में कहा, आज तो गई मैं, और खड़ी हो गई।
सर ने प्रोजेक्ट का पूछा तो माही ने हकलाते हुए कहा, सर सर वो मैं बनाना भू भू भूल गई। शर्म सर ने जैसे ही ये सुना उनका पारा हाई हो गया। उन्होंने अपनी कर्कश आवाज में कहा, get out from my class. Mahi ने कुछ बोलने की कोशिश की तभी फिर से सिर ने चिल्लाते हुआ कहा, I said get out from my class. Mahi ने अपना बैग उठाया और एक बार क्लास में सबको घूर कर देखा। उसके देखते ही सब सहम गए। लड़कों की तो हवा टाइट हो गई, वही लड़कियां तो मन ही मन बहुत खुश हो रही थी कि आज उनको भी अटेंशन मिलेगी। क्लास के बाहर निकलते ही उसके फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन आया। माही ने तुरंत अपना फ़ोन बाहर निकला और मैसेज पढ़ के उसे फेस पर एक डेविल स्माइल आ गई। उसने बैग से एक मिनी लैपटॉप निकला और वही पास की सीढ़ियों पर बैठेकर कुछ करने लगी। उसकी उंगली कीबोर्ड पर ऐसे चल रही थी मानो पियानो बाजा रही हो। कुछ देर बाद लैपटॉप में ऑटोमेटिक बहुत कुछ दिखने लगा। वही माही एक बार सब देखती है, लैपटॉप बंद करके नेक्स्ट लेक्चर अटेंड करने चली जाती है। शाम तक अपने सारे लेक्चर अटेंड कर वापस अपने अपार्टमेंट वापस आके एक कप कॉफ़ी बनती है और अपने रूम में चली जाती है। रूम में माही सीधा कबर्ड से एक लोअर टी शर्ट लेकर वॉशरूम में चली जाती है और चेंज करके अपनी कॉफ़ी पीने लगती है। पीते वक्त उसे कुछ याद आता है और वो उठकर अपने रूम के मिरर के सामने जाती है और कुछ सोचकर एक हाथ मिरर पर रख देती है। हाथ रखते ही मिरर में कुछ स्कैनिंग होने लगती है और कुछ देर बाद और मिरर हटके एक गेट दिखने लगता है। माही बिना देर किया अंदर जाती है। अंदर बहुत अंधेरा था, पूरे रूम में बहुत कंप्यूटर स्क्रीन ही दिखाई दे रही थी। माही बिना वक्त गवाए एक बड़ी सी स्क्रीन के सामने अपनी चेयर पर बैठे जाती ही और कीबोर्ड पर फिर एक बार फटाफट टाइपिंग करने लगती ही। कुछ देर बाद वो रुकती है और चेयर पर पीछे की ओर होकर स्क्रीन पे दिख रहे लड़के की आंखों को देखकर कहती है, तुम मुझे क्यों ढूंढ रहे हो? आखिर हो कौन तुम और मुझसे क्या चाहते हो? बार बार मुझे क्यों ढूंढने की कोशिश करते हो? माही के सामने जिस लड़के की तस्वीर है वो पूरी धुंधली है, बस उसकी आंखें हल्की हल्की दिख रही थी जो नीली कलर की है। कुछ देर बाद वो सिगरेट रूम से अपने रूम में आके बेड पे लेटकर कुछ सोचने लगती है। कुछ देर बाद उसकी आंखें बंद हो जाती है और वो नींद की आगोश में चली जाती है। दिल्ली कुंद्रा पैलेस के बाहर पंद्रह माइनस सोलह ब्लैक मर्सिडीज सात गोल्ड रोल्स रॉयस के साथ चार स्पोर्ट कार भी थी। गाड़ियां रुकी। गाड़ियों के रुकते ही गार्ड ने दौड़ते हुए गेट खोल सारी गाड़ियां पैलेस के अंदर दूसरी तरफ चली और और गोल्ड रोल्स रॉयस पैलेस के गेट पर रुकते ही एक गार्ड ने दौड़कर बैक डोर ओपन किया। उसमें से ऋषभ बाहर आया। सभी सेरवेट ने सिर झुक से गिरट किया। हुसैन बिना किसी को देखे अपने लंबे कदम लेते हुए लिफ्ट से अपने रूम में चला गया। कुछ देर बाद वो एक लुज टी शर्ट और लोअर पहनकर नीचे आया और बाहर की ओर जाने लगा। उसे जाता देख उसका खास दोस्त और उसका पा उसके अक्षत सामने आया और फाइल देते हुए बोला, ऋषु ये सिंघानी की डील का क्या करना है? ऋषभ बिना भाव के उसे तरफ देखता है और बाहर जाने लगा। अक्षत ने मन ही मन में कहा, भगवान ये कुछ बोल देगा तो मर जाएगा क्या? खैर मुझे क्या इसकी चुप्पी का मतलब है, डील डन करनी है। ऋषभ ने हेलमेट पहन के अपनी ओलेड स्प्लेंडर लेके पैलेस की सेक्रेट रास्ते से बाहर निकल गया।
सीधा अपने घर पर पहुंचा। रास्ते में ही उसने उसका मास्क निकाल कर बैग में रख लेता है। ये एक दिल्ली का बहुत ही कंजस्टेड इलाका था। ऋषभ अपनी पुरानी बाइक को एक छोटे से घर से सामने पार्क किया और घर अंदर चला गया। उसे देखकर महेश जी ने पूछा, बेटा इतना लेट कैसे हो गए? ऋषभ हंसते हुए कहा, अरे डेड आप तो अक्षत को जानते हो ना, मूवी के लिए सर खा गया था तो बस उसे के साथ मूवी देख रहा था, इसीलिए थोड़ा लेट हो गया। महेश जी ने हंसते हुए ही कहा, वो भी पूरा पागल है तुम्हारी ही तरह, पर लड़का दिल का बहुत अच्छा है, हमेशा सबकी मदद करने की कोशिश करता है। ऋषभ ने भी हामी भर दी और डिनर टेबल की ओर बढ़ गया। ऋषभ के घर में उसकी माँ पापा और उसकी बड़ी बहन रहती थी। ऋषभ ने सबका हाल चाल पूछा और सबसे बहुत सारी बातें की और डिनर करके अपने रूम में जाके सो गया। ऋषभ घर में सबसे छोटा था और सबका चहेता भी। उसकी माँ का नाम गीता कुंद्रा जो एक हाउस वाइफ है, पिता का नाम महेश कुंद्रा जो एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और बहन का नाम निशा जो अभी एक प्राइवेट कंपनी में एक अकाउंटेंट का काम करती है। ऋषभ की एक और बहन थी जो अब इस दुनिया में नहीं है। अगली सुबह ऋषभ रोज की तरह जल्दी उठकर जिम चला जाता है जो कि घर के पास में ही है। एक घंटे बाद वो जिम करके वापस आता है। कॉलेज जाने के लिए रेडी होने लगता है। रेडी होकर वो नीचे आता है, सबको गुड मॉर्निंग विश करता, सब भी उसे गुड मॉर्निंग विश करते हैं। थोड़ी देर बाद सब डाइनिंग टेबल पर बैठकर अपना ब्रेकफास्ट कर रहे थे और हंसी मजाक कर रहे थे। तभी ऋषभ ने अपने डेड की तरफ देखते हुए कहा, डेड मुझे दो महीनों के लिए मुंबई जान है, मुझे एक प्रोजेक्ट मिला है जो वहाँ जाके ही पूरा हो सकता है। मेरे रहने खाने का इंतजाम अक्षत ने अपने विला में करा दिया है और वो भी मेरे साथ ही रहेगा, हम दोनों का सेम प्रोजेक्ट है। उसके डेड कुछ सोचते हुए बोले, ठीक है बेटा तू चले जाना, पर जाना कब है? ऋषभ स्माइल के साथ कहा, आज शाम को। महेंद्र जी बोले, अच्छा ठीक है, ये लो कुछ पैसे और मना मत करना और ध्यान से जाना। ऋषभ ने बिना कुछ कहे वो पैसे लिए और खाने लगा। महेंद्र जी ने ऋषभ को थोड़े पैसे इसलिए दिए क्योंकि ऋषभ अपना खर्च अपने आप उठाता है, उसे पसंद नहीं कोई उसका खर्च उठाए। ब्रेकफास्ट खत्म किया, फिर सब अपने अपने काम पर चले गए। ऋषभ भी वहां से अपनी बाइक लेकर सीधा कॉलेज चला गया। उसे बाइक को पार्किंग में पार्क किया कि तभी वह अक्षत आ गया। वो उससे हंसते हुए बोला, क्या बात है यार, आज बड़ा जल्दी आ गया, के मिल गई क्या? ऋषभ ने उसे देखा और जवाब में बस एक डेंजरस लुक दिया। उसका लुक देखकर अक्षत की आवाज गले में ही अटक गई। वो झूठी हंसी के साथ बोला, अरे भाई मैं तो बस मजाक कर रहा था, तू इतना सीरियस क्यों हो रहा है? ऋषभ ने बिना कुछ बोले आगे बढ़ गया। वो सीधा गलियारों से बढ़ते हुए अपने क्लासरूम में एंटर करता है। सब लोग अपना अपना काम छोड़ के उसे ही देखने लगते हैं क्योंकि आज उसने वाइट शर्ट पे ब्लैक फॉर्मल पैंट पहनी थी, पैरों में ब्लैक शूज और हाथों की स्लीव्स को ऊपर कर रखा था। उसकी गहरी नीली आंखें सबको दीवाना बनाने के लिए काफी थी। लड़कियां मन ही मन में उसे अपना बनने के बारे में सोच रही थी, वही लड़कों उसे देखकर जल रहे थे। वैसे ये दिल्ली का सबसे बड़ा बिजनेस कॉलेज है।
यहाँ ज़्यादातर अमीर लोगों के बच्चे आते थे, पर रिहाब यहाँ scholarship पे आया था, पर उसका ओरा सबसे अलग था, इसलिए सारी लड़कियाँ उसकी scholarship वाली बात पे ध्यान नहीं देती थी। उसके आते ही उसके पीछे से अक्षत भी वहाँ आता है। एक बार फिर सब अक्षत को ही देखने लगते हैं। Akshat blue three piece suit के साथ एक बहुत ही ब्रांडेड वॉच पहनी हुई थी जो कि ऋषभ ने उसे गिफ्ट की थी, ट्वेंटी थ्री बर्थडे पे दी थी। अक्षत को पूरा कॉलेज जनता था कि वो आर के का पीए है और ये कॉलेज भी आर के का ही था, लेकिन किसी को भी अक्षत की एज नहीं पता थी और वो शकल से अभी इक्कीस साल का ही लड़का लगता था, इसलिए सबको लगता था अक्षत भी यहाँ पढ़ने आता है। पर सब इस बात से हैरान जरूर रहते हैं कि अक्षत इतनी छोटी उम्र में आर के का पीए कैसे बन गया, पर किसी की कभी हिम्मत नहीं हुई विवान से पूछने की। कॉलेज में कुछ लड़कियां तो अक्षत को अपना बनाना चाहती थी तो कुछ उसके जरिए आर के को फंसाना चाहती थी। अक्षत भी बहुत हैंडसम था पर ऋषभ के आगे थोड़ा कम। ऋषभ सबको इग्नोर करता हुआ लास्ट बेंच पर बैठ जाता, अक्षत भी उसी के साथ वहां बैठ जाता है। अक्षत ऋषभ से कहता है, ऋषु बात हुई अंकल से? तो ऋषभ बिना भाव के उससे कहा, डेढ़ मान गए हैं, हम शाम को मुंबई के लिए निकलेंगे, जेट रेडी करने को बोल दो। अक्षत हमें सिर हिला देता है। अपना फोन में किसी को मैसेज करके जेट रेडी करने को बोलता है। ऋषभ अक्षत को देखे बिना ही पूछता है, मिली वो? तो अक्षत सर न मैं हिला देता है। ऋषभ आगे कुछ नहीं कहता और अपने काम में लग जाता है। कुछ देर बाद एक लड़की ऋषभ के पास आती है और कहती है, मेरा नाम सोनल भाटिया है और मैं यहाँ की ट्रस्टी की बेटी हूँ। ऋषभ उसे कोई भाव नहीं देता और अपने मोबाइल में न्यूज़ देखने लगता। उसे देखकर अक्षत ने मन ही मन बोला, इसे लगत है अपनी जान प्यारी नहीं है जो शेर के मुंह में हाथ डाल रही है, इसे कौन समझाए। ऋषभ ने एक से एक से सुंदर लड़कियों को नहीं आंख उठाकर नहीं देखा तो तुम क्या चीज़ हो। वही सोनल ने ऋषभ का कोई रिएक्शन न देता देख और चिढ़ गई और चिढ़ते हुई बोलियो, हेलो, तुमने अपने आप को समझा क्या है? मैं सोनल भाटिया तुमसे खुद मिलने आई हूँ और तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो। मेरे पीछे लड़कों की लाइन लगी रहती है पर मैं तुम्हें भाव दे रही हूँ, बहुत ही खुश नसीब हो जो मैं तुमसे खुद बात करने आई हूँ। ऋषभ ने फिर भी कुछ नहीं कहा और न्यूज़ पढ़ता रहा। सोनल अब और चिढ़ जाती है और दांत पिसते हुई बोलती है, you wait and watch, मैं क्या करती हूँ, और पैर पटकते हुई चली जाती है। वो ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाई क्योंकि अक्षत वही था, अगर उससे गुस्सा आ गया तो वो उससे छोड़गा नहीं। सोनल के जाने के बाद ऋषभ बिना भाव को अक्षत को देखता है जो उसे ही देख रहा है। ऋषभ के देखते ही वो हमें सिर हिला के किसी को कॉल करता है। दो ही रिंग में फोन उठ जाता है। उधर से आवाज आई, तो कैसे है अक्षत जी, बड़े दिनों बाद याद आई, सब कुशल मंगल तो है ना? अक्षत ने उसकी बात करते हुए बोला, तुम्हारे कॉलेज में सोनल भाटिया नाम की लड़की है, उसे आज है अभी रिस्टिगेट करो, बॉस का ऑर्डर है। तो डीन बोला, हो जाएगा सर। इतना बोल के अक्षत ने तुरंत फोन काट दिया और ऋषभ की तरफ देखकर बोला, काम हो गया।
ऋषभ ने कोई जब नहीं दिया और अपने काम में लग। वही दूसरी तरफ मुंबई थाने माही अंगड़ाइयाँ लेते हुई उठी और अपने आसपास देखने लगी। उसके चेहरे पर एक अलग ही सुकून था। देखाते हुए उसकी नज़र सामने वाली क्लॉक पर पड़ी, उसमें नौ बजने वाले थे। वक्त देखते ही वो फटाफटा बेड से उठने लगती है और बड़बड़ते हुई बोलती, आज फिर से लेट हो गई शर्मा सर तो आज जान ही ले लगे। वो फटाफट अपने बाथरूम में चली जाती है। कुछ देर बाद बबलू जीन्स पर पिंक टॉप डालकर बिना नाश्ता करे ही कॉलेज की तरफ चली जाती है। वो दौड़ते भागते कॉलेज पहुंचती है और सीधा क्लासरूम में आके कोमल साथ बैठे जाती है। कोमल उसे देखकर कहती, यार कभी तो वक्त पर कॉलेज आया कर। माही ने अपने दांत देखते बोली, यार ये पढ़ाई वगैरह मेरे बस की नहीं है, मैं तो बस डिग्री की वेज से कॉलेज आती हूँ। वैसे भी मुझे किसी से शादी करके सुकून से जिंदगी जीना चाहती हूँ। कोमल उसके बातों पर उसे सर पर चपत लगते हुई बोली, कभी तो कुछ काम का बोला कर, जब देखो शादी शादी, ना जाने कौन इतना गधा होगा जो तुझसे शादी करेगा। माना तू कॉलेज की सबसे सुंदर लड़की है, मगर तेरी हरकतों की वजह से सब लड़के तुझसे परेशान रहते हैं, जब देखो किसी ना किसी को पिट देती है। माही उसकी बात को सुन के अपना मुंह पाउट बना के बोली, यार तुझे तो मेरी है हरकतें खराब लगती है, उन अमीर जादों की अच्छी है क्या? सब के सब बस मेरी खूबसूरती पे मरते हैं और बस मेरे साथ सोना चाहते हैं। राजेश का याद है न, अगर सही वक्त पर मैं वहाँ से भागी नहीं होती तो आज किसी को मुंह देखने के लायक नहीं रहती, और वैसे भी मुझे इन बंदरों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। कोमल बोली, हाँ हाँ मैं जानती हूँ, पता नहीं कब तुझे किसी से प्यार होगा और मेरा पीछा छूटेगा तुझसे। ये बात सुन के माही अपना मुंह फूला कर बोली, आज के बाद मुझसे बात मत करना। उसका फूला मुंह देखकर कोमल की हंसी छुट जाती है। माही भी कोमल को देखकर हंसने लगती है। तभी शर्मा सर आ जाते हैं और दोनों शांति से बैठकर लेक्चर अटेंड करने लगते हैं। दिल्ली में ऋषभ अपने सारे लेक्चर अटेंड करके सीधा घर आ जाता है और पैकिंग करने लगता है। वो ज़्यादा कुछ नहीं, दो माइनस तीन जोड़ी ही कपड़े रखता है क्योंकि मुंबई के पैलेस में ऑलरेडी उसका सारा सामान है। ऋषभ अपनी पैकिंग खत्म कर अपनी माँ को हग करते हुए ही गालों पर एक किस करके एक स्माइल के साथ कहता है, मोम मैं जल्दी वापस आ जाऊंगा, जब तक मैं आपको डेली फोन करूँगा। गीता जी ठीक है बोलती है, उसे अपना ध्यान रखने को कहती है। ऋषभ भी ओके बोलकर अपना बैग लेकर घर से निकल जाता है। घर से निकाले ही उसका चेहरा फिर से भावहीन हो जाता है। जो खुशी दो मिनट पहले उसके फेस पर थी ऐसे गायब हुई जैसे कभी थी ही नहीं। कुछ दूर जाके ऋषभ एक सुनसान रोड पर पहुंचता है जहां दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं दे रहा था। तभी एक बीएमडब्ल्यू उसके सामने आके रुकी। ऋषभ बिना अंदर देखे ही पीछे का डोर ओपन करके बैठे जाता है। ये गाड़ी अक्षत की थी जो उसे लेने आया था। अक्षत ने अपनी गाड़ी पैलेस की तरफ घुमा लेता है। जैसे ही गाड़ी मेन रोड पर आती है, गाड़ी के आगे और पीछे दस दस गाड़ियां का काफिला चलने लगता है जिसमें ऋषभ के बॉडीगार्ड थे। ऋषभ गाड़ी में ही अपना मास्क पहन लेता है। कुछ देर बाद वो पैलेस पहुंच गए। एक गार्ड जल्दी से आके पीछे का डोर खोलता है। ऋषभ अपना बैग लेकर बिना किसी को देखे अपने पैलेस के रूम में चला गया। इस वक्त भी उसका चेहरा बिना किसी भाव के था।
दरअसल ऋषभ सिर्फ अपनी फैमिली के सामने ही हंसता और बोलता था, बाकी वक्त उसका फेस पर कोई एक्सप्रेशन नहीं होते हैं और यही कारण था कि सब लोग उससे डरते थे, क्योंकि जो जितना शांत होता है उतना ही खतरनाक होता है। थोड़ी देर में ऋषभ एक एक थ्री पीस ग्रे कलर का हैंडमेड सूट पहनकर चेहरे पर ब्लैक मास्क लगाकर नीचे आता है। उसने आज उसकी फेवरेट वॉच जो कि तीस करोड़ की है वो पहन रखी थी। उसकी वॉच इतनी महंगी इसलिए है क्योंकि जिन्होंने इसे डिज़ाइन किया है वो वर्ल्ड के सबसे फेमस डिज़ाइनर थे और ये वॉच उनकी लास्ट डिज़ाइन थी जो कि उन्होंने खास ऋषभ के लिए डिज़ाइन की थी उसे गिफ्ट करने के लिए। पर ये एक कपल वॉच थी जो कि दो वॉच का सेट था, पर ऋषभ को ये बहुत पसंद आई थी इसलिए उसने वो वॉच एक्सेप्ट कर ली थी, लेकिन कभी पहनी नहीं थी। पर आज ऋषभ का मन इस वॉच को पहनने का बहुत कर रहा था इसलिए उसने इसे पहन ली। सब लोग बस एक टक उसे ही देख रहे थे। अक्षत उसके पास आके धीरे से एक आंख दबा कर कहता है, भाई आज तो पक्का तू आग लाने वाला है। उसके बाद पर ऋषभ कुछ रिएक्ट नहीं करता और बाहर की तरफ चला जाता है। उसके पीछे पीछे ऋषभ भी बाहर आ जाता है। फिर दोनों अपने चौपर में बैठ के एयरपोर्ट की तरफ चले जाते हैं। चौपर सीधा उनके प्राइवेट प्लेन के साइड में ही लैंड करता ही दोनों चौपर से उतरकर प्लेन में बैठ जाते हैं। थोड़ी देर में प्लेन टेक ऑफ करता है, उसके साथ तीन प्राइवेट प्लेन और टेक ऑफ करते हैं। इसमें ऋषभ के 400 सीक्रेट बॉडीगार्ड थे। ये बॉडीगार्ड ऋषभ को सेक्रेटली प्रोटेक्ट करते थे। सबके सामने ये नॉर्मल गेटअप में ही रहते हैं, पर जैसे ही ऋषभ पर कोई खतरा होता है ये एक्स में आ जाते और ऋषभ को प्रोटेक्ट करते। प्लेन एक फुल पैसेंजर टाइप प्लेन था, पर ये अंदर से किसी होटल से कम नहीं था। इसके अंदर बार, थिएटर, डिनर एरिया और प्राइवेट रूम भी थे जो कि किसी होटल के रूम से कम नहीं थे। ऋषभ का एक पर्सनल एयर स्पेस है जहां सिर्फ उसके ही प्लेन चल सकते हैं। ऋषभ के सोलह प्राइवेट प्लेन हैं, जिसमें से चार उसके बॉडीगार्ड के लिए, बाकी सारे प्लेन अलग अलग कंट्री में रहते हैं। इमरजेंसी के लिए वो सिर्फ अपने पास दो ही प्लेन रखता है जो हमेशा रेडी रहते हैं ऋषभ को ले जाने के लिए। ऋषभ के साथ ऋषभ के दास सबसे खास और भरोसेमंद बॉडीगार्ड भी प्लेन में थे जो कि उसके साथ हमेशा रहते थे। सारे बॉडीगार्ड हर सिचुएशन में सरवाइव करना जानते थे और सब ऋषभ के सारे काम भी संभालते थे। ऋषभ कभी भी कोई भी मीटिंग खुद नहीं अटेंड करता है, हमेशा या तो उसके बॉडीगार्ड अटेंड करते या उसके ये दस बॉडीगार्ड में से कोई। पूर्ण विराम। ऋषभ के बॉडीगार्ड पूरी तरह से ऋषभ जैसे ही दिखते थे, बस सबके फेस अलग थे। वो हमेशा मास्क लगा के ही मीटिंग करते थे। ऋषभ अपने बॉडीगार्ड इसलिए यूज़ करता है क्योंकि उसकी जान को हमेशा खतरा रहता है, इसलिए वो हमेशा दूर बैठकर मीटिंग को लाइव देखकर अपने बॉडीगार्ड को इंस्ट्रक्शन देता है और वो वैसा वैसा बोल देते हैं। रात का वक्त, ऋषभ अपने प्लेन से बाहर निकलता है। वहाँ पर पहले से ही उसके सारे बॉडीगार्ड वह लाइन से खड़े थे और आसपास नजर रखे हुए थे।
ऋषभ सीधा प्लेन से उतर कर एक बुलेट प्रूफ बेंटले में बैठता है। उसके साथ उसका पीए अक्षत भी उसके साथ बैठता है। वो सब अपने पैलेस की तरफ निकल पड़ते हैं। जैसे जैसे सबने ऋषभ की कार देखी, सब अपने आप अपनी कार साइड कर लेते हैं और जाने का रास्ता देते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि ऋषभ को ट्रैफिक से सख्त नफरत है। पूर्ण विराम। ये बात सब जानते हैं। ऋषभ की कार का काफिला सबसे अलग ही दिखता है क्योंकि उनकी कार पर नो प्लेट की जगह सिर्फ आर के का लोगो बना होता है। रास्ते में अक्षत ऋषभ को डील के बारे में बताता है और लगातार कुछ दिन होने वाली मीटिंग के बारे में बताता है। ऋषभ सब ध्यान से सुनता है और चुपचाप सीट पर टेक लेकर आराम करने लगता है। आज ऋषभ को भी कुछ अजीब सा ही फील हो रहा था, जैसे कोई अपना मिलने की खुशी हो। कुछ देर बाद सब पैलेस पहुंच जाते हैं जो कि मुंबई के जुहू पर था। ऋषभ कार से उतार कर सीधा लिफ्ट से ऊपर अपने रूम में चला गया और शॉवर लेकर अपने स्टडी रूम में जाके अपना काम करने लगा। ही दूसरी तरफ माही अपने सारे लेक्चर अटेंड कर वापस घर आती है। वो जल्दी से वॉशरूम में जाके फ्रेश होके अपना डिनर ऑर्डर कर देती है। आज वो बहुत ज़्यादा थक गई थी। आज उसे कुछ अजीब सा ही फील हो रहा था, जैसे कुछ होने वाला है, इसलिए उसने डिनर नहीं बनाया। कुछ देर बाद अपना डिनर करके अपने रूम में सोने चली गई। अलगी शुभे कुंद्रा पैलेस। ऋषभ अपने रोजाना की तरह जल्दी उठकर जिम चला गया। करीब एक घंटे बाद वो वापस अपने रूम में आया और फ्रेश होने चला गया। कुछ देर बाद वो फ्रेश होके नीचे हॉल में आ गया। वह अक्षत पहले से है रेडी होके बैठा था। अक्षत ऋषभ को गुड मॉर्निंग विश करता है। ऋषभ भी उसे गुड मॉर्निंग विश करता है। अक्षत शॉक्ड होके उसे ही देख रहा था क्योंकि ये पहली बार है कि ऋषभ ने उसे मॉर्निंग विश किया हो। ऋषभ की आवाज़ से अक्षत अपने होश में आया। ऋषभ का आज का शेला समझाने लगा। फिर दोनों जाके डाइनिंग टेबल पर जाके ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर ऑफिस के लिए निकल जाते हैं। आज ऋषभ की बहुत है इम्पोर्टेंट मीटिंग होने वाली है, इसलिए आज वो खुद ही मीटिंग अटेंड करने वाला था क्योंकि आज उनकी मीटिंग दुनिया के सबसे बड़े बिल्डर हीरालाल वालिया से होने वाली थी, जिनकी उम्र लगभग पैंसठ वर्ष होगी। ऋषभ इन्हें अपना आदर्श भी मानता था क्योंकि इन्होंने बहुत ही कम उम्र में अपने दम पर वालिया ग्रुप को बनाया था। इनकी भी जीवन कुछ हद तक ऋषभ से ही मिलता जुलता था। ऋषभ घर से निकलकर सीधा मीटिंग के प्लेस पर पहुंचता है। ये मुंबई का सबसे बड़ा होटल था, मॉर्निंग स्टार। ये होटल भी ऋषभ का ही है। जिस फ्लोर पर मीटिंग होने वाली है उस फ्लोर को पहले ही अक्षत ने खाली करा दिया था। वह सिर्फ ऋषभ के बॉडीगार्ड थे। ऋषभ अक्षत को स्ट्रिक्टली समझता है, मीटिंग में कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए। विवान बॉडीगार्ड को कुछ इंस्ट्रक्शन देने लगता है। ऋषभ एक रूम में जाके रेडी होने लगता है क्योंकि आज वो मिस्टर वालिया से अक्षत का असिस्टेंट बन के मिलने वाला है। मुंबई ठाणे। माही रोजाना की तरह आज भी लेट उठी। उसने उठकर वक्त देखा तो घड़ी में नौ बाज रहे थे। आज माही कॉल्स नहीं था, इसलिए वो आराम से उठी और वॉशरूम में चली गई। थोड़ी देर बाद वो फ्रेश होके किचन में जाके ब्रेकफास्ट बनाया। ब्रेकफास्ट बना के उसने ब्रेकफास्ट किया, फिर रूम जाके अपने लैपटॉप में काम करने लगी। थोड़ी देर बाद उसके मोबाइल पर एक कॉल आया। माही ने नाम देखा और फटाफट फोन उठा लिए। उधर से कुछ बोला गाय।
माही ने ओक बोल के फ़ोन काट दिया और रेडी होने चली गई। थोड़ी देर बाद वो सिंपल सा ब्लैक गाउन पहनकर घर से निकल गई। थोड़ी देर बाद वो भी उसे होटल के सामने खड़ी थी। सब उसे ही घूर घूर कर देख रहे थे। माही इस सिंपल ड्रेस में भी कयामत ढा रही थी। वो सबको इग्नोर करके सीधा रूम दशमलव तीन शून्य नौ में जा पहुंची, जहां उसकी टीम उसका ही वेट कर रही थी। माही जाके गेट नोक करती है, अंदर से कोमल गेट खोलती है। अब आप सोच रहे होंगे कोमल कैसे? कोमल माही की बचपन की दोस्त है जो हमेशा उसके साथ रहती है। कोमल को उसके बारे में सब पता है और कोमल भी उनकी टीम की ही मेंबर है। माही सीधा अंदर चली जाती है। इस वक्त उसके फेस बिल्कुल शांत था, उसके फेस पर कोई इमोशन नहीं थे। जो माही हमेशा हंसती खेलती रहती थी उससे बिल्कुल ही अलग माही लाग रही थी। माही आके सबके सामने बैठे जाती है, सब उसे गिरीट करते हैं। माही सबको देखकर बोलना शुरू करती है कि आज कुछ भी करके डेड के कागो को इंडिया आने से रोकना है। रोहित की तरफ इशारा करके कहती, तुम अभी की अभी उस टापू के लिए निकल जाओ और वह अपने सारे आदमी लगा दो। जैसे ही शिप वहां आए शिप को बोम से उड़ा देना। और सबकी तरफ देखकर कहती है, आज का इंचार्ज रोहित है, तुम सब इसके ऑर्डर फॉलो करोगे। सब सबने एस बॉस बोल के सर झुका लिया। दूसरी तरफ रूम 220 में ऋषभ एक थ्री पीस सूट पहनकर बाहर निकला और अक्षत के साथ अपने होटल के कॉन्फ्रेंस रूम में चला गया, जहां रूम में मिस्टर वालिया पहले ही मौजूद थे। दरवाजे की आवाज़ सुन के वालिया जी भी चेयर से खड़े हो गए। उन्होंने जैसे ही ऋषभ को देखा उनकी आंखों में चमक आ गई। अक्षत ने वालिया जी से हाथ मिलाया और ऋषभ के बारे में बोला, सर ये मेरा असिस्टेंट रुद्र सिंह है और आज आपके साथ यही डील करेंगे। हम माफ़ी चाहेंगे, आज सर को बहुत ही जरूरी काम से इंडिया से बाहर जाना पड़ा। वालिया जी ऋषभ से हाथ मिलिया और कहा, अरे अरे कोई बात नहीं, प्लीज टेक your seat बोल के सबको बैठने का इशारा किया। इस वक्त रूम में सिर्फ मिस्टर वालिया, ऋषभ, अक्षत और उसके दस खास बॉडीगार्ड थे। ऋषभ ने डील के बारे में समझना शुरू किया। ऋषभ बहुत ही कॉन्फिडेंस होके एक एक टर्म समझा रहा था, जिसे मिस्टर वालिया भी बहुत ही अच्छे से सुन रहे थे। उनकी नज़र ऋषभ पर ही थी। सब समझाने के बाद ऋषभ वालिया के सामने रखी चेयर पर बैठकर वालिया जी से बोला, सर तो आपको हमारी इस डील से कम से कम पंद्रह सौ करोड़ का फ़ायदा होगा। हमारी कंपनी इसका पूरा ध्यान रखेगी कि प्रोजेक्ट में यूज़ होने वाला सामान बहुत ही अच्छी क्वालिटी का हो। वालिया जी ने थोड़ा सोचा और हाथ आगे बढ़ाकर ऋषभ से हाथ मिलते हुए कहा, deal done mister Kundra. Note Rishabh को सब बस आर के के नाम से जानते थे, सबको बस के का मतलब ही पता था, किसी को भी आर का मतलब नहीं पता चला आज तक, बस कुछ लोगों को छोड़कर। जहां सब इस बात से खुश थे। डील डन सुन के वही आखिरी बात सुन के सब सौकट हो गए। ऋषभ के हाथ जम से गए, वो भी अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके मर वालिया जी को ही देख रहा था, जिनके फेस पर एक स्माइल थी। अक्षत होश में आया और हकलाते हुए कहा, सर आप गलत समझ रहे हैं, ये तो रुद्र सिंह है।
मेरा असिस्टेंट। वालिया जी ने अक्षत की तरफ देखा और जोर से हंस दिया और बोला, बच्चे तुम अभी बहुत छोटे हो, मैंने इस आंखों से दुनिया देखी है, मुझे इन आंखों पर पूरा भरोसा है कि ये है मिस्टर कुंद्रा है। अब ऋषभ भी समझ चुका था मिस्टर वालिया से सच नहीं छुपा सकते। ऋषभ ने भी मिस्टर वालिया से कहा, मानना पड़ेगा गा मिस्टर वालिया, आज तक मुझे कोई नहीं पहचान पाया और अपने एक ही मीटिंग में पहचान लिए। मिस्टर वालिया ने कहा, मैं तो आपको देखते ही समझ गया था कि आप कुछ अलग हो, आपका ओरा किसी असिस्टेंट का था है नहीं, और जब अपने पहले हाथ नहीं मिला तभी मुझे कुछ शक होने लगा, फिर जब आपकी प्रेजेंटेशन देखी तो मेरा शक और बढ़ गया गया कि आप पक्का कोई और है जो आप दिखाना नहीं चाहते। फिर मैंने आपको लास्ट में जब आपको कुंद्रा बोल तो मुझे सबकी आंखों में हैरानी साफ दिख रही थी, तब मुझे पूरा यकीन हो गया कि आप हैं मिस्टर कुंद्रा। ये तो मेरा सौभाग्य है कि आप मुझसे मिलने खुद आए, वरना आपकी एक झलक के लिए दुनिया तरसती है। ऋषभ ने भी एक प्यारी सी स्माइल पास कर दी। कुछ देर और बात करके ऋषभ खड़ा हुआ और वालिया जी से हाथ मिलते हुए बोल, सो मिस्टर वालिया आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, पर एक बात, आप ये बात किसी को नहीं बता सकते कि आपने मुझे देखा है, वरना आप जानते हैं क्या हो सकता है। I hope you understand. Mister Walia भी घबराते हुए हाथ मिलाया कि और मिस्टर कुंद्रा जैसा आप चाहे। ऋषभ वहां से निकलकर अपने रूम की तरफ जाने लगा। इस वक्त उसके साथ अक्षत ही था, बाकी बॉडीगार्ड ऋषभ के डिस्टेंस बना के चल रहे थे, किसी को पता ना चले ये ऋषभ कुंद्रा है। ऋषभ लिफ्ट में जाता है, तभी अक्षत का कॉल आता है। वो लिफ्ट में एक साइड होके कॉल पर बात करने लगा, वहीं ऋषभ भी अपने फ़ोन में कुछ करने लगता है। कुछ देर बाद लिफ्ट का गेट ओपन होता है, वो बिना देखे ही कौन सा फ्लोर है लिफ्ट से उतर जाता और सीधे चलने लगता है। तभी वो किसी से टकरा जाता है, एक आवाज़ के साथ वो किसी के ऊपर गिर जाता है। ऋषभ एकटक उसकी नीली आंखों को देख रहा था और कहीं खो गया था। वहीं दूसरी तरफ माही भी उसकी आंखों में की खो गई थी, उसे एकटक देख रही थी। असल में माही भी अपनी टीम से मीटिंग करके बाहर जा रही थी, वो अपने फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी, तभी उसकी टक्कर ऋषभ से हो जाती है। दूसरी तरफ आवाज़ सुन के अक्षत अपना फ़ोन रख कर दौड़कर ऋषभ के पास आता है तो देखता है ऋषभ किसी लड़की के ऊपर गिरा है और एकटक उसे देख रहा है। अक्षत अपना गला साफ करने की आवाज़ करता है। आवाज़ सुन के माही और ऋषभ दोनों होश में आते हैं। ऋषभ जल्दी से खड़ा होता है और माही को उठने में मदद करता है। माही खड़ी होकर ऋषभ को थैंक यू बोलती है। ऋषभ उसे मान करते हुए बोला, अरे मेरी वजह से आप गिर गई, आप मुझे माफ़ कर दीजिए। माही भी उसे मान करते हुए कहती है, अरे मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं अपने फ़ोन में इतना बिजी हो गई थी कि आपको देख ही नहीं पाई। ऋषभ कहता है, चलो कोई बात नहीं। ऋषभ अपना हाथ आगे करके बोलता है, मेरा नाम ऋषभ कुंद्रा है। माही भी हाथ मिलते हुए बोलती है, मैं अवनी। ऋषभ माही को उसका फ़ोन उठा के देता है। माही अपना फ़ोन लेती है, ऋषभ को थैंक्स बोल के वहां से चली जाती है। वही ऋषभ की बात सुनकर और हरकतें देखकर अक्षत एकदम सोकर खड़ा था। उसने तो जैसे भूत देख लिया हो। उसका दोस्त जिसने लड़ियों को आज तक देखता भी नहीं था, वो आज किसी से सामने से बात कर रहा है।
वो भी स्माइल के साथ। अक्षत होश में आता है और देखता है अक्षत अभी भी उसी तरफ देख रहा है जहां से माही गई है। अक्षत अपना हाथ ऋषभ के सर पर रख के टेम्परेचर चेक करता है। मन में ही बुदबुदाता है, बुखार तो नहीं है। ऋषभ अभी भी माही के ख्यालों में खोया हुआ था। अक्षत जब देखता है ऋषभ अभी भी होश में नहीं है, वो ऋषभ के कान में धीरे से बोलता है, पसंद आ गई क्या? ऋषभ हाँ में सिर हिला देता है। अक्षत ये देखकर जोर जोर से हंसने लगता है। ऋषभ आवाज सुन के होश में आता है और कहता है, अरे नहीं, मेरा मतलब वो नहीं था। बोल के वो चुप हो जाता है। फिर अचानक से ऋषभ स्ट्रिक्ट मोड में आके कहता है, मुझे इस लड़की की सारी इन्फॉर्मेशन शाम तक मेरे रूम में चाहिए। अक्षत ऋषभ का बदलता व्यवहार देखकर एकदम चुप हो जाता है और कहता है, हो जाएगा बॉस। ऋषभ वहां से निकल के अपने सीक्रेट लिफ्ट से ऑफिस आ जाता है ताकि किसी को पता ना चले कि ऋषभ आज ऑफिस आया है। वो कल ऑफिस आने वाला था। ऋषभ का ऑफिस हर कंट्री से साथ इंडिया के हर स्टेट में था। ऋषभ ऑफिस में आके भी बार बार माही का चेहरा ही याद आ रहा था। वो अपने मन में ही कहता है, कुछ तो है बात तुम में जो मुझे तुम्हारी ओर खिंच रहा है, तुम्हारी आंखों में कुछ अलग सा ही है जो मैंने आज पहली बार किसी लड़की की आंखों में देखा है। थोड़ी देर बाद ऋषभ अपने ख्यालों को झटका कर अपना काम करने लगता है। दूसरी तरफ माही भी होटल से निकलकर टैक्सी लेती है और अपने अपार्टमेंट की तरफ चल देती है। वो भी इस वक्त ऋषभ के बारे में ही सोच रही थी। वो मन ही मन में बोलती है, उसे कि वो आंखें कुछ जानी पहचानी लग रही थी। उसकी आंखों में जो कशिश थी वो बहुत ही अपना सा फील करा रहा थी। तब तक गाड़ी का ब्रेक लगता है। माही ख्यालों से बाहर आती है तो देखती है अपार्टमेंट पहुंच चुकी है। वो गाड़ी से उतरती है। इस वक्त वो ठाणे के एक छोटे से अपार्टमेंट में रहती है। ड्राइवर को पैसे देके अपने अपार्टमेंट में चली जाती है। अपार्टमेंट में आते आते शाम हो चुकी थी। वो सीधा वॉशरूम में फ्रेश होने चली जाती है। दस मिनट बाद वो किचन में खाना बनाने लगी। थोड़ी देर बाद उसने खाना खाया और अपने रूम में जाके अपने लैपटॉप में कुछ करने लगी। कुंद्रा पैलेस। ऋषभ शाम को अपने पैलेस आता है। अक्षत से बोला, मेरा और अपना एडमिशन उसके कॉलेज में उसकी क्लास में कराओ। अभी भी उसे माही का ही चेहरा याद आ रहा था। वो सीधा अपने रूम में जाता है और वॉशरूम में चला जाता है। कुछ देर बाद वो वारूम से बाहर निकलकर क्लाजेट रूम में जाके लोअर और टी शर्ट पहनकर बाहर आता है। तभी रूम का डोर नोक होता है। ऋषभ कमिंग कहता है और ऋषभ के सामने जाकर बताना शुरू किया, भाई तुमने जिस लड़की की इन्फॉर्मेशन निकालने को दी थी उसकी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें है। वो फाइल ऋषभ को देते हुए बोलता है, उनका नाम माही है। मिस माही इक्कीस साल की है। अभी वो मुंबई यूनिवर्सिटी बी एड के थर्ड ईयर की स्टूडेंट है। वो पिछले तीन सालों से मुंबई में रह रही है। इस वक्त वो ठाणे के एक छोटे से अपार्टमेंट में रहती है। माही के पेरेंट्स नहीं है। उसकी बस एक दोस्त है कोमल, जो हमेशा साथ रहती है। पर एक बात समझ नहीं आ रही। इतना बोल के वो चुप हो जाता है। ऋषभ सब ध्यान से सुन रहा था। ऋषभ उसकी आंखों के सवालों को समझते हुआ, पर क्या अक्षत आगे कहता है, समझ नहीं आ रहा। अक्षत थोड़ा गंभीर भाव से बोला, उनके तीन साल की डिटेल तो है पर उसके पहले वो कहाँ रहती थी, कहाँ से आई है, क्या करती थी, उसकी कोई इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिली। एक और अजीब बात है, हम सिर्फ उतना ही जान पाए जितना डिटेल उन्होंने अपने सोशल मीडिया पे खुद शेयर की है। उनकी इन्फॉर्मेशन ऐसे हाइड की हुई है कि कोई बड़ा से बड़ा हैकर भी पता ना लगा पाए। इसके अलावा उनके फ़ोन और लैपटॉप में इतनी हाईटेक फायरवॉल है कि हमारे सीक्रेट सिस्टम के लोग भी उसे हैक नहीं कर पाए। अक्षत आगे कहता है, ये पहली बार है कि हमें किसी की इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पा रही है। सीक्रेट सिस्टम ऋषभ का एक ऐसा हथियार है जो सिर्फ ऋषभ के एक इशारे पर इंटरनेट वर्ल्ड में तबाही ला सकते। इसके अंदर दुनिया के सारे बेहतरीन हैकर काम करते हैं जो सिर्फ ऋषभ का ही ऑर्डर मानते हैं, लेकिन इस सिस्टम के बारे में सिर्फ ऋषभ और अक्षत ही जानते हैं। दुनिया इस सिस्टम से अनजान है। वही इस सिस्टम के हमेशा एक ही राइवल रहा है जो कि क्वीन ऑफ डार्क है। इसे देखा किसी ने नहीं है, पर यह दुनिया की सबसे बड़ी हैकर है जिसे आज तक कोई खोज नहीं पाया। इसकी हैकिंग स्किल्स इतनी कमाल की है कि ऋषभ का पूरा सीक्रेट सिस्टम भी इससे मुकाबला नहीं कर पाता। ऋषभ हमेशा से इसे अपने सीक्रेट सिस्टम में शामिल करना चाहता था, पर कभी कर नहीं पाया। ऋषभ सारी बातें बड़े ही ध्यान से सुन रहा था। फिर अचानक से वो एक वाइन का ग्लास लेकर विंडो पे जाके शिप लेने लगा और मन ही मन में बोल, आखिर मिल ही गई तुम, मैंने ना जाने कितनी बार तुमसे मिलने की कोशिश की मगर हर बार तुम हर बार मानकर देती थी। अक्षत ने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि सीक्रेट सिस्टम किसी का भी डाटा आसानी से हैक कर सकता है, सिवाय क्वीन ऑफ डार्क का डाटा उसे आज तक कोई हैक नहीं कर पाया। ऋषभ ये सब सोच ही रहा था, तभी अक्षत की आवाज आई, ऋषु कहीं ये वही तो नहीं? ऋषभ उसकी तरफ कोल्डली देखते हुए बोला, हाँ ये वही है। ऋषभ की बात सुनकर अक्षत की आंखें बड़ी बड़ी हो गई और ऋषभ की तरफ बिना देखते हुए अक्षत बोल, बट ऋषु वो तो बहुत छोटी है, इतने बड़े बड़े काम वो कैसे कर सकती है? उसके चेहरे पर इतनी मासूमियत थी, वो ये नहीं हो सकती। अक्षत ये सब बिना ऋषभ को देखे बोल रहा था। थोड़ी देर तक जब ऋषभ की ओर से कोई आवाज नहीं आई, तब अक्षत ने ऋषभ की फेस पर देखा जो उसे खा जाने वाली नजर से घूर रहा था। अक्षत ने उसके देखकर थूक घटकते हुआ बोल, ऋषु तू मुंह मुझे ऐसे क्यों देख रहा है? ऋषभ ने उसे दांत पिसते हुए बोल, तुझे बड़ा पता है उसके बारे में, और तेरी हिम्मत कैसे हुई उसके चेहरे को देखने की? आगे से तूने उसे देखा भी तो तेरी आंखें निकाल कर चिल कौवों को खिला दो। ऋषभ की ऐसी जानलेवा धमकी सुन के अक्षत डर गया और घेरे से बोल, सॉरी भाई अब नहीं देखूंगा, तू इतना गुस्सा मत हो। अक्षत की सॉरी सुन के ऋषभ शांत हुआ। अक्षत से बोला, मेरा और अपना एडमिशन उसके कॉलेज में उसके क्लास में कराओ। अक्षत तो उसकी बात सुन के हैरानी से उसे देखता है और मन में कहता है, ये क्या सोच रहा है, करना क्या चाहता है, कुछ समझ नहीं आता। अक्षत ऋषभ को ठीक है बोल के वहां से चला जाता है। ऋषभ फिर से बाहर की तरफ मुड़ के अपने दोनों हाथों को पॉकेट में डाल के मन में बोला, मिस माही अब तो जानना ही पड़ेगा आखिर आप है कौन। दूसरी तरफ यूएसए एक बड़े से महल जैसे पैलेस के हाल में एक आदमी सोफे पर बैठकर न्यूज़ पढ़ रहा था। उसके सामने पच्चीस माइनस तीस आदमी सिर झुका के खड़े थे। तभी उन सबका बॉस डरते हुए आगे आया। घुटनों ने बल बैठकर सिर झुकाकर लड़खड़ती आवाज में बोला, बॉस मिस प्रिंसेस का अभी तक हम कोई पता नहीं चला। तभी एक गोली चलने की आवाज आई और नीचे बैठा आदमी लेट चुका था। उसके सिर से खून निकल रहा है। जब सबने गोली की आवाज़ सुनी तब सामने उस तरफ देखा तो देखा कर डर के मारे सबकी पेंट गीली हो गई थी। सामने बैठा आदमी की आंखें एकदम सुर्ख लाल थी, जिसमें सिर्फ गुस्सा भार हुआ था। उस आदमी में दांत पिसते हुए कहा, तुम सबको एक काम दिया था जिसे तुम लोग अभी तक पूरा नहीं कर पाए। तीन साल तीन साल से मैंने अपनी बेटी को नहीं देखा है। तुम लोग रोज यही खबर सुनते हो, पता नहीं मेरी बेटी किस हाल में होगी, क्या कर रही होगी इस वक्त। उनकी आंखों में गुस्से की जगह दर्द साफ दिख रहा था। उन्होंने अपने आप को संभालते हुए रोबदार आवाज में बोला, दो महीने हैं तुम सबके पास, अगर मेरी बेटी मेरी सामने नहीं हुई तो तुम्हारा और तुम्हारे खंडन का नमो निशान मिट चुका होगा इस दुनिया से। ये बोल के सबको जाने का इशारा करता है। सब इशारा समझकर ऐसे नौ दो एक एक होते हैं जैसे वह कोई था ही नहीं। अगली शुभ रोजाना की तरह ऋषभ सुबह जल्दी उठ के जिम चला जाता। जिम से आके वो सीधा वॉशरूम में चला गया। थोड़ी देर बाद वो रेडी होकर नीचे आता है। नीचे अक्षत पहले ही उसका वेट कर रहा था। जूतों की आवाज़ सुन के विवान उस आवाज़ की तरफ देखता है तो उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हूँ। आज ऋतब ने ब्लू जीन्स से साथ वाइट टी शर्ट के अपर ब्लू डेनियम डाली थी, आंखों पे ब्लू शेड्स जो कि उसके लुक में चार चांद लगा रहा है। ऋषभ इस लुक में काफ़ी हैंडसम लग रहा था। एक पल के अक्षत की आंखें बस रुक सी जाती है। कुछ देर में अक्षत होश में आता है, है सीधा ऋषभ के पास जाके गले लगते हुए कहता है, यार ऋषु क्या बात है यार, तुझे मैंने तो कभी ऐसे कपड़ों में दिखा है यार, आज तो पूरा कॉलेज बस तुझे ही देखने वाला है। इतना कहकर वो ऋषभ से दूर होता है। ऋषभ उसे कोई जवाब नहीं देता और डाइनिंग एरिया की तरफ बढ़ जाता है और अपनी मिडल में लगी किंग चेयर खींचकर बैठकर ब्रेकफास्ट करने लगता है। अक्षत मुंह बनते हुए मन में कहता है, मैंने इतनी तारीफ की पर एक बार भी बात तक नहीं की और उस लड़की से कैसे हंस हंस के बातें कर रहा था। वो ये सब सोच ही रहा था तभी एक जोरदार आवाज आए। ऋषभ बोला, ब्रेकफास्ट नहीं करना क्या? उसकी आवाज़ सुन के अक्षत होश में आया और दौड़ के ऋषभ के बगल वाली चेयर खींचकर बैठ गया और ब्रेकफास्ट करने लगा। थोड़ी देर बाद दोनों ब्रेकफास्ट करके कॉलेज के लिए निकल गए। मुंबई ठाणे माही का अपार्टमेंट। माही अपनी सपनों की दुनिया में खोई हुई थी तभी उसका अलार्म बजा। वो आंखें बंद करे ही अपने हाथों से अलार्म बंद करने की कोशिश करने लगी। जब वो अलार्म बंद नहीं कर पाई तो अलार्म क्लॉक को उठा के पटक दिया, जिससे अलार्म क्लॉक क्या पूरी क्लॉक ही बंद हो गई। माही को जैसे ही किसी चीज़ की टूटने की आवाज़ आई उसने अपनी आंखें खोल ली और नाचे देखा तो अलार्म के इतने टुकड़े हुए थे कि मानो उस पर एटम बम गिरा हो।
माही क्लॉक को देखकर सर पकड़ बोली, लो एक और तोड़ दी, ये तो पंद्रह वी थी, अब फिर से नई खरीदनी पड़ेगी। तभी उसकी नजक वाला क्लॉक पे गई जहां साढ़े आठ हो रहे थे। टाइम देखते ही माही एकदम तेजी से उठी और वॉशरूम में चली गई। कुछ देर बाद वो रेडी होके बाहर आए और अपना कॉलेज बैग लेके कॉलेज की तरफ निकल गई। उधर मुंबई यूनिवर्सिटी में अक्षत और ऋषभ का कॉलेज आने वाला था। उनके आगे पीछे जो ऋषभ के खास दस बॉडीगार्ड की गाड़ियां थी वो गेट से ही दूसरी तरफ चली गई। अक्षत अपनी बुगाटी बड़ी तेज आवाज के साथ कॉलेज गेट में एंटर करता है। बुगाटी की आवाज़ सुन के कॉलेज से सारे स्टूडेंट, वॉचमैन और टीचर उस तरफ देखने लगते हैं। तभी अक्षत अपनी कार को साइड में रोकता है और गेट खोल के बाहर आता। जैसे ही लड़कियों ने अक्षत को देख सब की सब आहें भरने लगी और भगवान से मांगने लगी, बस एक बार हमें देख ले तो जिंदगी सफल हो जाए। वही लड़के तो बस कार को ही देखकर दंग थे। जो लड़के कार के बारे में जानते थे उन्हें एक मिनट में पता चल गया ये लिमिट एडिशन बुगाटी डिवो है। सब ये सोच रहे थे कॉलेज इतना अमीर कौन आ गया, अभी तक किसी ने अक्षत को फेस नहीं देखा था। पर जैसे ही सबने अक्षत का फेस देखा सब के सब दंग रह गए, क्योंकि सब अक्षत को बखूबी जानते हैं वो कौन है और क्या काम करता है। सब अपनी आंखें फाड़े मन में बुबुदा रहे थे, इतनी बड़ी हस्ती हमारे कॉलेज में क्या कर रही है। सब ये सोच ही रहे थे कि पैसेंजर साइड का गेट खोल और एक डिसेंट सा हैंडसम लड़का निकाल। ये कोई और नहीं हमारा ऋषभ है। ऋषभ को देखते ही लड़कियां बिना पलके झपके उसे ही देखने लगे। वही हाल लड़कों का भी था, पर वो बस अंदर ही अंदर जल रहे थे, यार इतना हॉट लड़का कैसे हो सकता है। तभी वहां पर दौड़ता हुआ पियून आया और सर झुकाकर दोनों को मॉर्निंग गिरित किया, फिर साथ चलने को बोलकर आगे आगे चलने लगा। जैसे जैसे वो चल रहे थे सब उन्हें ही देख रहे हो जैसे फरिश्ता देख लिया हो। अक्षत तो सबको देखकर सिमले पास कर रहा था, वही ऋषभ अपने फोन में लगा हुआ सबको इग्नोर कर रहा था। दूसरी तरफ माही गिरते पड़ते कॉलेज पहुंची तो उसे गेट पर ही कोमल मिल गई। माही कोमल के पास गई और तेज तेज सांसें लेने लगी वो और बोली, यार तू फोन करके जगह नहीं सकती थी क्या? इस बात पे कोमल मुंह बिगड़ते हुए बोली, मेरी माँ आपका फोन लगना भी तो चाहिए उठाने के लिए। कोमल की बात पे माही ने अपना फोन चेक किया जो इस वक्त स्विच ऑफ था। माही ने तुरंत ही फोन ऑन किया और कोमल की ओर देखकर दांत दिखाकर बोली, सॉरी यार। कोमल माही को देखकर स्माइल कर दी और बोली, चल छोड़ जाने दे ये सब, तुझे पता है आज कॉलेज में दो बहुत ही हैंडसम लड़के आए हैं। पूरा कॉलेज में सब उसकी एक झलक पाने के लिए इधर उधर ढूंढ रहे हैं। माही उसकी बात पर बोली, तो मैं क्या करूं? कोमल चिढ़ते हुए बोली, अबे तू इतनी सुंदर है, तुझे तो कोई अच्छा लड़का मिल ही जाएगा, मुझे देख मेरा क्या होगा। पपी फेस बना लिया। माही उसकी फेस को देखकर खिलखिला के हंस दी और बोली, तो चाहती क्या है? कोमल उससे चिढ़ते हुए बोली, यार चल ना, हम भी उन्हें ढूंढते हैं, क्या पता उनमें से कोई मुझे पसंद कर ले। माही पहले तो मान करती है, फिर कोमल के बार बार बोल पर माही भी रेडी हो जाती है चलने के लिए और दोनों निकल जाते हैं। कुछ देर बाद जब माही और कोमल को वो लोग नहीं मिलते तो हार मानक अपनी क्लास में जाके बैठ जाते हैं, क्योंकि शर्मा सर की क्लास स्टार्ट होने वाली थी और वो लेट पर पहुंचे तो फिर से वो डांट लगाएंगे। दोनों क्लास में अपनी सीट पर बैठ जाते हैं। कुछ देर बाद शर्मा सर आते हैं और क्लास स्टार्ट हो जाती है। थोड़ी ही देर बाद डीन उस क्लास में आते हैं। उन्हें देखकर सब हैरान हो जाते हैं और मॉर्निंग विश करते हैं। सब हैरान इसलिए थे क्योंकि डीन कभी भी क्लास में नहीं थे। तभी डीन की आवाज़ आई, आज आपकी क्लास में दो न्यू स्टूडेंट ज्वाइन हुए। फिर वो बाहर की तरफ इशारा करते हैं। सब गेट की तरफ देखते हैं। माही और कोमल भी गेट को ही देख रही थी। तभी अक्षत बड़े रोब के साथ अंदर एंटर करता है। डीन सबसे कहता है, आप लोग लोग तो इन्हें जानते ही होंगे, पीए ऑफ आर के मिस्टर अक्षत मेहता। सब अक्षत को देखकर चौंक जाते हैं। इतनी बड़ी हस्ती हमारे कॉलेज में और लड़कियों का तो हाल ही बुरा था। वो तो बस ऐसे देख रही थी, बस एक बार अक्षत उन्हें देख ले उनका जीना सफल हो जाएगा। कोमल तो एकटक अक्षत को ही देख रही थी और माही शोक में थी और मन ही मन सोच रही थी ये यहाँ कैसे। तभी डीन की आवाज़ फिर से सुनाई दी तो सब होश में आए। डीन बोला, और ये है ऋषभ कुंद्रा, अक्षत के खास दोस्त। सबने गेट की तरफ देखा तो एक हैंडसम का लड़का बड़े ही एटीट्यूड के साथ अंदर आ रहा था। सब तो बस उसे देखते रह गए। सब अपने आप में खुसुर फुसुर करने लगे। कोई कह रहा था, यार कितना हॉट है ये कोई, यार इतना हैंडसम कोई कैसे हो सकता है। वही जब माही ने ऋषभ को देखा तो एकदम शॉक्ड हो गई और मन में ही बोल, ये वही है जिससे मैं टकराई थी। इस वक्त वो बस ऋषभ को ही देख रही थी। वही जब ऋषभ ने इधर उधर देखा तो उससे माही दिखी जो उसे ही देख रही थी। उसे ऐसा देखता पा के ऋषभ के फेस पर स्माइल आ गई। वही जब माही ने उसके फेस पर स्माइल देखी तो वो तो जैसे पागल ही हो गई और धीरे से बुबुदाते हुए बोली, यार कितना हैंडसम है ये, नजरें ही नहीं हट रही। सब ख्यालों में मस्त थे। तभी डीन की आवाज
I, Asia se ye loga apake satha hi pari gay supplies cooperate. Dina vaha se kala gaya dina k jane k bata sarma sara kaplasi karate hui ora bol aksata sira apa kaha betha kahaj. To risaba mi pata se javaba divaha. Sabane usa tarafa dekha to vo mahi k pitch ki deskati sarma sira kucha balain hi veil the ki aksata bola para ha vaha sahi hi. Risaba ma jb vaha bethana hi. Fira vo dono vaha jake betha guy risaba ne mahi ko dekha kara. Halo, kaha to mahi ne bi riplay me, halo, bola dia ora muscarane laji. Use muscarata dekha kamala use halate hu boli tu use kase janati hi ora mukura kayam rahi hi. Javaba mi mahi ne, bada mi bataugi, kamala bi kupa ho gai ora sarma sara klasa suru karate hi.
Vaha mahi to risaba ke pitch bathane se apani darakana kabu karain mi laji ti us bara ajiba sa fili ho raha da. Vaha kamala bara bara apani fona turha kara ke screena mi aksata ko dekha rahi ti jaba aksata ne us isa karata dekha. Tavo thora sa bainda wa ora dir se usak kana mi bola, atana hi pasanda agaya huta bolo satha hi betha jade hi. Kamala ne jays hi apane kanam migarama sa ihasasa wa vota ekadama jama sigai para aksata ki akari bata sunak to usak rongate kari ho gai usaki ak bari bari ho gai. Usain vase high pitch dekha to aksata muha daba ke hasa raha de usasta dekha kamala sarma gai fira se sita dekha kara klasami fokasa karain laji. Sarma sara ki klasa katama hot hi mahi bear excitement me pitch murray. Ora risaba se pucha, tuma yaham kase. Quote, Matalaba tu isa kalehami kase. Asia taka to tumhi nahi dekha, Isa para risaba ne mahi ko santa karate hu bola, Armir dita ki joba ke vahe se hama dili se yaham sifta hu hai, Dili mi third liara ka student da, to aksata ki vahe se mujhe yaham, admission, mi lagaya, ota bata hai to kalo aka to hama dasta bana sakat hai, Mahi ne apana hatha age kia risaba ne pata se hatha pakara ke milain laga, Vaha risaba ka juda sunak aksata ke to hosa hai uragai, Mahi ki avaja sunak vo hosami aya, Mahi ne usas hatha milain ke li bola rahi ti, Aksata jays hi hatha milain vala hoda tabi us tota thanda ka ihasasa hoda tavo risaba ki tarifa dekata hai, Jo us ka jane valley najaro se gura raha de aksata ki jana halakami hayataka gai usain turanta hayapana hatha pitch kia, ora, halo bola, una sabako bait karata dekha kamala boli, mi bi hu yaham para. Saba usaki tarifa dekat hai mahi kamala kosabase milavati hai fira vo kase risaba se mili teb batati hai. Kamala bi sunak donam se hatha milati hai fira vo saba kucha dera bait karate hai. Puri klasiki larakia to risaba ora aksata ko dekha rehi ti ora mahi ora kamala se jala rahi ti. Tabi klasiki sabase gamandi laraki jisaka nama roma de usa napani kamasi kajala se boli. Bahuda ho gaya ina donam ka hara bara ser larake ini donam ke pitch per rahat hai para isa barami risaba ko nahi chanain dugi. Atana balake vo aka devila smile karate hai. Vaha risaba aksata kamala mahi ina saba se anjana apani hai masti mitha. Tabi mahi ne kaha. Yara tuma sabako buka nahi laga rahi kya mujhe to bahuda laga rahi hai. To sabane tama dekha to 12 baha kyuk the sabase kaha, haim bi laga rahi hai. Saba vaha se kantina ki tarifa nakala per unako jata dekha roma ora usaki kamasi kajala bi unak pitch kala perai. Tharo dera bada, canteen me, Risaba aksata aka satha beta the unak samain valley sayara para kamala ora mahi beta the, Roma ora kajala bi unak du ro kora kara hai beta the ora unaki bait sunan ki kazisa kara rehi the, para kucha sunai nahi de raha de jaba thori dera taka roma ko kucha nahi sunai dia tavo kucha sokain laji.
Usain mana mi soka isa mahi kata kucha karana per gavarana yi to risaba ko bi apain piara ke jala mi fasa legi. Tabi us damaka mi eka horifati India aya ora usak sihar para eka devila smile agai. Usaki frenda Kamala jo abataka usak sihar ke bavo ko parain ki kazisa kara rahi ti. Usaki smile dekha kara gabara gai ora Roma ko halate hu boli. Roma Roma kya horifata soka rahi hai. Kajala ke halane se Roma hosami I ora eka smile ke satha kaha, er kucha nahi basa isa mahi ko thakane kes lago vaha soka rahi ti. Kajala ne kaha tu, koi India, Mila, asala mi kajala gamandi nahi ti para mahi ko pasanda nahi karati ti kayuki seri larake hamesa mahi ke pichai per rahatha. Kajala ko koi dekata taka nahi de kajala ko yi bata hamesa kubati ti. Vo bi mahi ko sabaka sikana kahati ti Roma ne kajala ko smile ke satha kaha. Ha mila hi na, ora apana fona nikala ora kisi ko meseha karake rakadia kajala ne pucha kya India hai, taba Roma ne balana suru kia, mina sisa ko meseha kia hai ora bola hai mahi kisi ora ke satha gulacher ura rahi hai, agara visa vesa nahi hai kantina mi ake dekha lo, ababaki ka kama hamara vo kuda karadega, Roma ki bata suna donam eka duser ko hi fi dedi hai ora mahi ko dekane legate hai, Vaha jaba asisa Roma ka meseha dekata hai to use pahale gusa ata hai fira sokata hai, Mir kilafa jake kauna usak satha ho sakata hai, Rajiva Ranita Kabira Amana Saba Janate hai mi use pasanda karata hu. Bata yi hai ki asisa Mumbai ki Rajana family ka uttaradhikara do ora Rajana family Mumbai ki Yani Mani family ti anaka dabadaba government se lakara andaravarlda taka kalata de isalia pure kole hami asisa ke kilafa jane ki kucha hai loga the jo ya sakat hai ora vo saba asisa ke dosta the asisa apain damaga se sari bato ko sahida karata hai fira sokata hai, eka bara dekane mi kya harajiti. Ora vo vaha se kantina ki tarafa kala jata hai usak satha usak 3 dosta ora du bodyguard abitha. Kantina mi, Risaba aksata kamala mahi ina saba se anjana bait karain mi maganya the. Tabi aksata ka fona baha usain kalera ida dekha ora sabako excuse balake sahida kala gaya. Ora bata karain laga usak jane ke bata saba bait kara hai rahitha. Ki risaba ki ako mi kucha kala gaya mahi se bola. Mary ako mi kucha kala gaya hai eyes fuka mara ke nakala do please. Mahi risaba ki ak dekati hai jo isa vakta kucha jane ki vahe se lala ho kuki tivo pata pata risaba ke pasa jake usaki amki kola kara fuka moraine lagati hai ki tabi.